Welcome to GK study. तो आईपीएल के बारे में आप सभी लोगों ने सुना ही होगा, जिसे इंडियन प्रीमियर लीग बोलते हैं। 2007 में इसकी शुरुआत की गई थी। इसका फर्स्ट एडिशन 2008 में हुआ था और लेटेस्ट एडिशन 2022 में। एडमिनिस्ट्रेटर की बात करें तो बीसीसीआई यानी कि board of control for cricket in India इसकी जो है वो एडमिनिस्ट्रेटर है और इसका हेडक्वार्टर जो है वो महाराष्ट्र में है। कई बार पूछा जाता है टूर्नामेंट फॉर्मेट इसका क्या है। ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहता है क्योंकि राउंड रॉबिन फॉर्मेट में जो है वो ये खेली जाती है। इसकी अधिक जानकारी आप नेट से ले सकते हैं। ग्रुप सिस्टम और प्लेऑफ के साथ। नंबर ऑफ टीम्स 2022 में 10 थी। करंट चैंपियन जो था वो गुजरात टाइटंस था, फर्स्ट टाइटल था इनका। मोस्ट सक्सेसफुल यानी कि बहुत ज्यादा बार जो चैंपियन रहा है वो मुंबई इंडियंस रहा है 5 बार। और मोस्ट रन विराट कोहली ने मारे है 6624 और मोस्ट विकेट ब्रावो की 183। तो ये बेसिक सी इंफॉर्मेशन थी आईपीएल के बारे में। तो हम आज इसकी बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसके जो प्रीवियस चेयरमैन थे आईपीएल के वो ब्रिजेश पटेल थे और इसके नए चेयरमैन जो हैं वो arun sing dhumal बनाए गए हैं, जो कि हिमाचल प्रदेश से संबंधित है, हमीरपुर से। तो ये हिमाचल प्रदेश के लिए बहुत प्राउड की बात है। arun sing dhumal जी की बात करें तो HPCA Himachal Pradesh cricket association के ये पहले अध्यक्ष थे और अब इनको जो है वो आईपीएल का चेयरमैन बना दिया गया है। और जो आपके एचपीसीए है यानी कि हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन है, तो 29 को जो है वो 29 अक्टूबर को उसके इलेक्शन थे, उसमें भी नए प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और ट्रेजरर वगैरह चुने गए हैं। उनको भी जो है हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। बट आपको फिलहाल के लिए याद रखना है कि जो आईपीएल के न्यू चेयरमैन है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो arun sing dhumal है, हिमाचल प्रदेश से संबंध रखते हैं, ठीक है। तो जब ये arun sing dhumal न्यू चेयरमैन बने उसके साथ ही जो है वो एक अनाउंसमेंट की गई है कि जो फर्स्ट वुमेन आईपीएल भी जो है वो भारत में करवाया जाएगा। इसकी शुरुआत 2023 से होगी। शुरुआत में 5 टीमें खिलाई जाएंगी, जैसे मैन में होता है 10 टीमें जो है वो होती हैं आपकी। तो यहाँ पर वुमेन आईपीएल जो होगा वो 2023 से शुरू होगा, 5 टीमें इसमें होगी। देश के साथ विदेशी महिला खिलाड़ियों को भी जो है वो इसमें मौका मिलेगा और उसके बाद जो है वो डिसीजन लिया जाएगा कि टीमों को कितना जो है यहाँ पर बढ़ाना है, ठीक है। इसके साथ साथ आपको आ, ये भी मैं बता दूं कि बीसीसीआई की हाल ही में ही मीटिंग हुई थी जिसमें ये डिसीजन लिया गया है कि जितनी मैच फीस जो है वो मेल खिलाड़ियों को मिलती है उतनी ही इक्वल मैच फीस अब जो है वो फीमेल खिलाड़ियों को दी जाएगी, चाहे वो टी ट्वेंटी हो, इंटरनेशनल हो, टेस्ट क्रिकेट हो। पहले जो फीमेल खिलाड़ी हैं उनको कम फीस मिलती थी, बट अब ये डिसीजन लिया गया है कि मेल खिलाड़ियों के इक्वल ही जो है वो फीमेल खिलाड़ियों को फीस दी जाएगी, जो कि एक बहुत अच्छा डिसीजन है। बात करें अगर यहाँ पर हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के बारे में, तो उसकी बात करने से पहले GK STUDY ऐप पर आप डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। एचपीजेआईटी का अभी आने ही वाला है आपका एग्जाम, 1 मंथ रह गया है, तो उसकी तैयारी आप अच्छे से कर सकते हो। एचपीएसआई की कर सकते हो, हाई कोर्ट की कर सकते हो, सारे ही जो है वो पीडीएफ मास्टर कोर्स हैं। GK STUDY ऐप पर आपको डिटेल में जानकारी मिल जाएगी, जरूर ज्वाइन कीजिएगा। तो अगर बात करें हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के बारे में, तो इसके नए प्रेसिडेंट जो हैं वो रविंदर पाल सिंह को बनाया गया है, आरपी सिंह आप बोल सकते हैं, जो कि कुल्लू से बिलोंग करते हैं। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखने हैं कि कौन प्रेसिडेंट बना है एचपीसीए का नया और कहां से बिलोंग करता है। वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो अमिताभ शर्मा है, जो कि बिलोंग करते हैं आपके शिमला से। तो दो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है।
बाकी आप सेक्रेटरी भी याद रख सकते हो, अवनीश कुमार हमीरपुर से हैं, ठीक है, अवनीश परमार सॉरी, ठीक है, हमीरपुर से हैं। जॉइंट सेक्रेटरी आपके विशाल शर्मा हैं कांगड़ा से, ट्रेजरर विक्रम सिंह हैं आपके हमीरपुर से, फिर मेंबर हैं यहाँ पर मनोज शर्मा और उसके बाद चंद्रशेखर मेहता, तो ये मेंबर बनाए गए। तो पहले जो यहाँ पर प्रेसिडेंट थे HPCA के वो थे आपके अरुण जी, तो उसके उनको जो है वो आईपीएल का नया चेयरमैन बना दिया गया है। तो अब जो प्रेसिडेंट है वो रविंद्र पाल सिंह है। तो ये प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट आपको हिमाचल प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के जो है वो याद रखने हैं। उसके अलावा दो और चीजें इंपॉर्टेंट डिस्कस कर लेते हैं, दो तो क्या एक ही, कि लखनऊ में 8 नवंबर से शुरू होने वाले बीसीसीआई में women senior inter zonal T twenty tournament जो है वो होने वाली है शुरू, लखनऊ में होगी 8 नवंबर से। तो इसमें जो है वो नॉर्थ जोन से हिमाचल की 3 खिलाड़ियां जो है वो खेलती नजर आएंगी, नॉर्थ जोन से खेलती आएगी। दिल्ली में north zone cricket team selection committee ने बैठक में हिमाचल की कप्तान हरलीन देओल, विकेट कीपर सुषमा वर्मा और अनीशा अंसारी का जो है वो चयन हुआ है। कौन किस किस का चयन हुआ है? एक तो हरलीन देओल का, फिर उसके बाद सुषमा वर्मा का और उसके बाद जो है वो अनीशा अंसारी का। तो ये तीनों जो है वो लखनऊ में 8 नवंबर से जो है वो women senior inter zonal T twenty tournament हो रही है, उसमें नॉर्थ जोन की तरफ से जो है वो खेलेंगी। इसके अलावा यमुना राणा भी है हिमाचल प्रदेश की, जिनको स्टैंड बाय पर रखा गया है, और नॉर्थ जोन टीम के साथ हिमाचल की फिजियो मनीषा चौधरी भी होंगी, ठीक है। तो हिमाचल।